तो आज हम बात करेंगे राहु, बुध और शनि की युति के बारे में। अगर आपके चार्ट में राहु, बुध और शनि की युति बन रही है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए, राहु, बुध और शनि की एक ऐसी युति है जो आपको टैलेंट तो बहुत ज़्यादा देती है, लेकिन साथ ही साथ आपको हार्डवर्क भी बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। अक्सर आपको फ्रस्ट्रेशन होती है, काम समय पे बनता नहीं है, लेकिन फिर भी इस युति के काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं। देखिए, इस युति का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वर्तमान काल का जो ये टेक्निकल युग चल रहा है उसमें आप बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर सकते हैं, यानी आप उसके एक्सपर्ट बन सकते हैं। नए नए जो गैजेट्स आ रहे हैं, नए नए कंप्यूटर्स वगैरह निकल रहे हैं, फ़ोन जो नए लॉन्च हो रहे हैं, तो इन सब मामलों में आप काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट बन सकते हैं। अब ये ऐसी कंडीशन है जिसमें राहु बुध के साथ है, बुध की क्वालिटीज़ को तो वो बढ़ाएगा, लेकिन शनि उनको स्लो करने की कोशिश करेगा और शनि उनको स्लो करेगा, शनि उनको उतना ज़्यादा स्लो कर देगा आपके चार्ट में जितना नज़दीक वो बुध के होगा। अब आपको ये देखना पड़ेगा क्या इस युति में बुध इन दोनों के बीच में आ रहे हैं। अगर बुध इन दोनों के बीच में आ रहे हैं तो निश्चित रूप से बुध वाले गुणों को आपको प्राप्त करने के लिए या बुध से रिलेटेड कार्य करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और आपको इसका जो रियल रिजल्ट मिलेंगे वो आपको थर्टी के बाद या फोर्टी के आसपास मिलेंगे, फोर्टी की एज के आसपास। तो ऐसी कंडीशन में आपको अक्सर छोटी आयु में काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, काफ़ी ज़्यादा लर्निंग करनी पड़ेगी, तब जाकर आपको सफलता मिलेगी। देखा जाए तो राहु यहाँ पर बुध की क्वालिटीज़ को तो बढ़ाता है, लेकिन साथ में शनि होने की वजह से शनि डिले करता है। अगर आपका शनि रेट्रो स्थिति में है तो फिर कुछ हद तक आपको फिर भी राहत मिल सकती है, कुछ हद तक फिर वो आपके फेवर में रहेगा, लेकिन फिर भी आप काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्कर होंगे और आप टेक्निकल फील्ड का नॉलेज काफ़ी अच्छा रखेंगे। जनरली आप हार्डवेयर से संबंधित कार्य हैं उनका, और हार्डवेयर से संबंधित रिपेयरिंग है या फ़ोन की कोई भी रिपेयरिंग है या कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी पार्ट्स की रिपेयरिंग है, वो काम आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी जो गणनात्मक स्किल है, आपकी जो बोलने की स्किल है, नई चीज़ों को एनालाइज करने की, सीखने की और जल्दी चीज़ों को समझने की जो स्किल है, उसके ऊपर इसका सीधा-सीधा असर पड़ेगा इस प्रकार की युति का। तो शनि अब यहाँ बुध वाले गुणों को आपको जल्दी हासिल नहीं करने देगा, बुध वाली चीज़ों में आपको काफ़ी ज़्यादा डिले होगा। तो एक वाणी का जो डिसऑर्डर है, कम्युनिकेशन में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, वो सारी आपको देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पे बुध है वो एक गणना करने वाले को भी दिखाता है, यानी जो कैलकुलेटर है, कैलकुलेटर से संबंधित जितने भी काम हैं कैलकुलेशन का, या आप कहीं भी मनी से रिलेटेड काम कर रहे हैं, पैसे से रिलेटेड काम कर रहे हैं, तो वो सारे कामों को यहाँ पर शनि स्लो करने वाले हैं। अब आप जितने भी लोग ये देख रहे हैं जो गैजेट्स के रिव्यू कर रहे हैं, उनके चार्ट में ऐसी युति हो सकती है। यूट्यूब पर आपको इस प्रकार के बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जो अभी न्यू एज के जितने भी ये गैजेट्स जो निकल रहे हैं तरह तरह के, भले ही वो फ़ोन या फिर अगर हम कंप्यूटर को भी छोड़ दें तो काफ़ी सारे और भी गैजेट्स हैं, कुछ कैमरा वगैरह हैं और बहुत सारे और भी गैजेट्स हैं जो हमारी डेली लाइफ में हमारे काम में आते हैं। अब ये सारे जो गैजेट्स आ रहे हैं ये इसी युति का परिणाम होता है और अगर किसी जातक के ये युति काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट होगी तो जातक इन मामलों में काफ़ी एक्सपर्ट होगा और जातक इससे संबंधित कैरियर को भी चुन सकता है। लेकिन यहाँ पर आपको ये देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहेगा कि ये युति आपके कौन से भाव में बन रही है और बुध आपकी कुंडली में कौन से भाव के स्वामी हैं। जिस भाव के बुध स्वामी होंगे, यानी बुध आपकी कुंडली में दो भावों के स्वामी होंगे, एक तो जहाँ पर आपके मिथुन राशि जिस भाव में आएगी और एक आपके कन्या राशि जिस भाव में आएगी, उन भावों से संबंधित रिजल्ट्स को एनालाइज करना, उन भावों से संबंधित चीज़ों को सीखने में काफ़ी कठिनाई आपको आएगी। अब इस प्रकार के जातक देखा जाए तो इनका जो स्ट्रक्चर है बुद्धि का वो काफ़ी अच्छा होता है, इनको समझ काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन जो डिले का फैक्टर होता है, जो शनि की वजह से एक डिले वाला फैक्टर इसमें रहता है, वो कहीं ना कहीं आपकी प्रोग्रेस को रोक देता है। आपकी अर्ली जो लाइफ में प्रोग्रेस होनी चाहिए वो रुक जाती है। तो कभी-कभी आपका जो मानसिक स्तर है या जो आपकी मेंटल एबिलिटी है वो उतनी ज़्यादा विकसित नहीं होती जितनी एक्चुअल में होनी चाहिए एज के हिसाब से, तो इसका असर यह भी पड़ता है। अब यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा जो मानसिक रूप से दिक्कतें आएंगी वो इसलिए आएंगी, वाणी से रिलेटेड जो दिक्कतें आएंगी, क्योंकि बुध यहाँ शनि के साथ है और फिर राहु एक तरीके से एक्सपांड करने की कोशिश करेगा चीज़ों को। तो अगर आपका बुध खराब हो गया इस कंजक्शन में तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। फिर अगर आपका बुध अच्छा है कुल मिला के और बुध से संबंधित जो भी रिजल्ट्स हैं वो अगर आपको अच्छे मिल रहे हैं इस कंजक्शन में, तो फिर भी अलग बात है, काफ़ी अच्छी बात है, एक, एक डिफरेंट तरीके से आप फिर सोच सकते हैं। लेकिन राहु हमेशा आपको आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें देता है। अब यहाँ ये भी देखना पड़ेगा बुध कितना क्लोज है राहु के। अगर बुध बहुत ज़्यादा क्लोज है राहु के आपके चार्ट में तो निश्चित रूप से आपको बुध वाले गुण पूरे पूरे मिलेंगे और शनि का जो डिले वाला प्रभाव है वो कहीं ना कहीं आपको उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये कंजक्शन आपके चार्ट में और आपको जिन भावों में ये कंजक्शन बन रहा है आपके, उन भावों से संबंधित प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा, उन भावों से संबंधित जो आपके रिश्ते हैं उनमें कम्युनिकेशन पर इसका डायरेक्टली असर पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए किसी के लाभ स्थान में इस प्रकार का कंजक्शन बन रहा है तो उसके अपने दोस्तों के साथ जो कम्युनिकेशन है जिस प्रकार का होना चाहिए, एकदम फास्ट कम्युनिकेशन होना चाहिए, वैसा नहीं होगा। या फिर वो अपने धन को मैनेज करने में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में रहेंगे।
तो ये जो प्रॉब्लम है, ये इस प्रकार की प्रॉब्लम्स आप लोगों को आ सकती हैं। अब ये जो कंजक्शन है डायरेक्टली आपके माइंड पर असर डालेगा, आपके माइंड की जो क्रियाविधि है, आपका माइंड किस तरीके से सोचता है। तो ये कंजक्शन होने की वजह से आपको क्विकली कोई काम करना है, क्विकली आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई कैलकुलेशन वगैरह करनी है, इस प्रकार का कोई अन्य काम करना है, तो बौद्धिक क्षेत्र से अगर आप जुड़े हुए हैं तो ये कंजक्शन आपको काफ़ी हद तक डिले भी करवा सकते हैं। लेकिन एक तरफ इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं तो इसके दूसरी तरफ काफ़ी सारे नुकसान भी हैं। तो अब आपके चार्ट में आपको देखना पड़ेगा ये कंजक्शन कहाँ बन रहा है, कौन से भाव में बन रहा है, और डायरेक्टली इसके सामने वाले भाव जहाँ ये कंजक्शन आपके चार्ट में बन रहा है उसके सामने वाले भाव को भी ज़रूर देखें और उस भाव से संबंधित जो आपके रिश्ते हैं उनके ऊपर भी इसका असर डायरेक्टली पड़ेगा। बट सबसे ज़्यादा प्रभावित आपका वही भाव होगा इस कंजक्शन में जिसमें ये, ये कंजक्शन बन रहा होगा जिस भाव में। तो ये आपको अपने चार्ट में चेक करना चाहिए और मैंने जो आपको यहाँ पर रिजल्ट्स बताए हैं वो कितना आपसे मैच करते हैं ये आपको अवश्य चेक करना चाहिए।